Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली की सातों सीटों पर चुनावों को बस अब कुछ दिन का ही वक्त बाकी रह गया। इसी बीच दिल्ली में धुआंधार प्रचार चल रहा है। आज नॉर्थ ईस्ट दिल्ली यानी कि उत्तर पूर्वी दिल्ली के भजनपुरा में मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal आए, Kanhaiya Kumar के लिए प्रचार किया और यहां से भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार Manoj Tiwari पर हमला भी बोला। इस पर और बातचीत करने के लिए हमारे साथ खुद Manoj Tiwari जी हैं। तो सर, आज चुनावों का प्रचार हुआ, मुख्यमंत्री यहाँ आए, भजनपुरा में आए, नॉर्थ ईस्ट दिल्ली में आए और आपके खिलाफ पूरा हमला बोला उन्होंने। मतलब आपके खिलाफ भी हमला किया, बीजेपी के खिलाफ भी हमला किया, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, अब अरविंद Kejriwal मानसिक रूप से दिवालिया हो चुके हैं और पिछले चार पांच दिन में जो घटनाएं घटी है वो चारित्रिक रूप से भी दिवालिया हो चुके हैं। अरविंद Kejriwal को सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ही बेइज्जत करके भेजा हुआ है। माथे पे लिखा पहले सुप्रीम कोर्ट ने कि अरविंद Kejriwal ये भ्रष्टाचारी हैं, इनको बेल नहीं दी जा सकती, इनको इंटरिम बेल मतलब आपका जेल से निकलना और जेल के जाने अंदर जाने का समय तय है। दो जून को वापस जेल के अंदर उनको जाना है। सोचिए कितना बड़ा उनका अपराध है। और वो व्यक्ति बाहर आने के बाद महिलाओं का अपमान करते हैं, इतने गुस्से में है कि महिला की पिटाई करवाते हैं। और पहली बार मैं देखा कि विनाश काले विपरीत बुद्धि सच प्रतीत हो रही है कि एक महिला को जिसने पीटा उन्हीं के घर में, अरविंद Kejriwal जी के राजमहल में, वो पीटने वाली महिला के पक्ष में नहीं है, पीटने वाले अपने पीए विभव के पक्ष में है। तब मैं समझता हूं कि वो क्या क्या बोले होंगे, हमें उसका अंदाजा है। पचास हजार के निजी मुचलके पे आए हैं और आना पड़ा उनको, लेकिन कितनी शर्मसार होके आए कि उनका कैंडिडेट भी नहीं है। जहां पे उनके सात विधायक हैं वहां आम आदमी पार्टी का कैंडिडेट नहीं है। किसके लिए प्रचार करने आए थे? उसके लिए प्रचार करने आए थे जो कहता है देश के टुकड़े टुकड़े करेंगे, भारत तेरे टुकड़े होंगे। तब पुन्नू का जो आरोप है कितना सही लगता है कि देश के एक टुकड़ा करने के लिए अरविंद Kejriwal ने पुन्नू जैसे आतंकवादी से डील किया, पैसे लिए। अब देश और दिल्ली दोनों डिसाइड कर रही है। मुझे लगता है बहुत इंटरेस्टिंग है। और आज तो मुझे लोगों ने बताया कि जिस मार्केट से वो आज जा रहे थे रोड शो में, मार्केट ने प्रोटेस्ट में मार्केट ही बंद कर दिया। वो पूरा भजनपुरा मार्केट के दुकानदारों ने कहा कि इतना नकारात्मक व्यक्ति आ रहा है, हम मार्केट ही बंद रखेंगे और जैसे कैंडिडेट के लिए आ रहे हैं, ये आश्चर्यजनक बात है और मैं समझता हूँ इसके बाद वो क्या बोलेंगे। Manoj Tiwari को गाली दिए होंगे। अब Manoj Tiwari को गाली देने के पहले उनको ये देखना चाहिए था कि Manoj Tiwari ने किस तरह इस क्षेत्र की शास्त्री पार्क से ट्रैफिक जाम को खत्म किया, कैसे खजूरी चौराहा, करावल नगर, पुस्ता एक, दो, तीन, चार, पाँच को कैसे सहज किया, कैसे मेट्रो ला करके जिस मेट्रो को रोक के बैठ गए थे हम नहीं आने देंगे, आए होंगे तो दिखा ही होगा, शर्मसार तो हुए होंगे जो दिल्ली और सहारनपुर की जा रही रोड उसको देखे होंगे। तो मुझे कोई बता रहा था कि ऊपर घूर घूर के देख रहे थे, शर्म तो आई होगी कि दिल्ली ने जो कहा था, जो वादा लिया था, वो करने की जगह खुद शराब घोटाले में जेल में है।
इसी बीच आप पर तो उन्होंने हमला किया ही, प्रधानमंत्री मोदी पर हमला करते हुए कहा कि वो मुझे जेल भेजना चाहते हैं, जेल में मेरी इंसुलिन रोक ली थी। इससे पहले भी वो जब जेल से बाहर आए तो उन्होंने बीजेपी पर बहुत गंभीर आरोप लगाए थे।
अगर वो ये कहते हैं कि जेल में इंसुलिन रोक ली तो फिर उनके साथ आतिशी साजिश कर रही है, फिर उनके साथ वो भारद्वाज, सौरभ भारद्वाज साजिश कर रहे हैं, क्योंकि जेल तो अरविंद Kejriwal के अंडर में है, फिर इंसुलिन रोका किसने? इसका मतलब ऐसा तो नहीं कि अरविंद Kejriwal या उनके जो मंत्री हैं वो उनसे नाखुश हैं और उनको सजा देना चाहते हैं। देखिए, अब अरविंद Kejriwal एक शातिर अपराधी है, शातिर अपराधी हैं। बड़े-बड़े अपराधी भी इतने नहीं दिमाग लगाए होंगे जितना अरविंद Kejriwal ने दिमाग लगाए। लेकिन देखो, कहते हैं कि कितना भी सियाणा हो पकड़ा तो जाता है, और आज सुप्रीम कोर्ट उनको बेल देने से इनकार कर दी।
इसी बीच उन्होंने बोला कि मैंने 50 से ऊपर स्कूल बनवाए, 500 के ऊपर मोहल्ला क्लिनिक बनवाए, देश के पीएम ऐसी और भी जो मेरी योजनाएं हैं और क्यों नहीं चलाते ऐसी।
उन्होंने 50 स्कूल बंद करवाए हैं, बनाए नहीं हैं। एक नंबर के झूठे व्यक्ति है। अगर 50 नए स्कूल बनाए होते तो बताइए 50 स्कूल के स्टाफ कहाँ गए?
एक व्यक्ति का नया अगर मिला हो, ये तो देखिए इन्होंने एक काम किया था, जो बने हुए स्कूल है उन्हीं में कुछ एक्स्ट्रा कमरे बनवाए, और वो भी कमरे स्कूल नए नहीं बनवाए, कमरे भी बनाए जो पांच लाख रुपया में बन सकते थे, वो पच्चीस लाख रुपए में इन्होंने बिल बनाया, अट्ठाईस लाख रुपए में, और उसका केस मैंने किया था। अभी लोकायुक्त महोदय ने, लोकायुक्त बोलते हैं ना, लोकायुक्त महोदय ने नोटिस जारी कर दी है और इन लोगों के ऊपर केस खुलने वाला है।
जाते जाते वो आप पर व्यक्तिगत हमला करते हुए ये कह गए कि 25 तारीख को हाथ का बटन दबाना है, रिंकिया के पापा को हराना है। क्या जवाब देंगे सर?
रिंकिया के पापा मतलब बेटी का पिता, तो जब बेटी का ही नहीं वो समर्थक है तो बेटी के पिता को कैसे वो जीतता हुआ देखेगा? अरविंद Kejriwal बेटियों के और बेटियों के पिता दोनों के दुश्मन हो चुके हैं। इसलिए मैं आपको बता दूं, इनको ये बहुत खतरनाक लाइन है कि रिंकिया के पापा को हराना है। रिंकिया मतलब बिटिया, रिंकिया के पापा मतलब बेटी का पिता। एक बेटी को तो गिरा गिरा के मारा ही है, अब कह रहे हैं कि बेटी के पिता को हराना है। हम चाहते हैं कि बेटी का पिता जीते, बेटियों का पिता जीते, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ इसलिए कर रहे हैं। इस व्यक्ति को कितना मतलब मैं बताऊं, ये पता नहीं कहां से पढ़ाई पढ़े हैं। अरे Manoj Tiwari को हराने की बात कहते, बेटी के पिता को हराने की बात कह करके उन्होंने अपने लिए और भी नया बखेड़ा खड़ा किया है, क्योंकि जिसके लिए प्रचार करने आए थे वो खुद बेटियों को छेड़ा करता है, तीन तीन हजार रुपए का जुर्माना लग चुका है।
तो ये थे हमारे साथ Manoj Tiwari, उत्तर पूर्वी दिल्ली से भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार, जिन्होंने हमसे बातचीत करते हुए आज यहाँ दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal आए थे भजनपुरा में चुनावी प्रचार करने के लिए। भारतीय जनता पार्टी पर भी उन्होंने हमला किया और साथ ही साथ Manoj Tiwari जी पर भी, मतलब उन पर खुद हमला किया, उस पर उन्होंने अपनी बात भी रखी और अपने जो विचार हैं वो भी साझा किए। कैमरामैन लोकेंद्र पांडे के साथ अनमोल बाली की दिल्ली से रिपोर्ट।